लंबी आस्तीन की डिजाइन बनाने के लिए हमने कपड़े की लंबाई साढ़े चौदह इंच ली है और इसकी चौड़ाई साढ़े बारह इंच ली है। अब हमें कपड़े पे इस्त्री की सहायता से बाकरम को चिपका देना है। फिर हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। इस साइड से भी हमें कपड़े को फोल्ड कर लेना है। फिर यहाँ से हमें कोने की साइड से दो इंच की ऐसे लंबाई तिरछी में नापनी है और टिक लगाकर हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करना है। ये देखिए, ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अब हम कपड़े को ओपन करेंगे और कपड़े को हम यहाँ से भी बीच में से कट कर लेंगे। तो ये देखिए, एक साथ हमने दो डिज़ाइन की ऐसे कटिंग की है, दोनों डिज़ाइन को ऐसे डबलिंग करते हुए अब हमें इसके ऊपर सिलाई चलानी है। तो जिस शेप में हमने इसकी कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब धागा को यहाँ से कट करेंगे और हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। इसे सीधा करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें इसे इस्त्री कर लेना है, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए, हमने इस्त्री कर लिया है। अब हमें पोतली वाला डिज़ाइन बनाना है, तो उसके लिए चौकोर शेप में कटा हुआ दो कपड़ा लिया है हमने। एक कपड़े को हमें ऐसे छोटे-छोटे भागों में कट कर देना है और फिंगर की मदद से ऐसे रोलिंग करते हुए दूसरे वाले कपड़े के बीच में ऐसे लगाकर धागे की मदद से हमें इसे अच्छे से लॉक कर देना है। तो ये देखिए, धागे की मदद से हम यहाँ पर अच्छे से ऐसे लॉक कर देंगे। ऐसी हमें ढेर सारी पोतली वाली डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, हमने ऐसी ढेर सारी पोतली वाली डिज़ाइन बना ली है। अब हमें सारे डिज़ाइन को इस गोल शेप वाले कपड़े के ऊपर ऐसे लगाना है किनारे की साइड में। थोड़ी थोड़ी दूरी पे सारे पोतली वाले डिज़ाइन को लगाते हुए हम इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। ये देखिए, यहाँ से हमें धागे को कट कर लेना है। इस लाइन को ऐसे कंप्लीट करने के बाद अब हमें आस्तीन का कपड़ा लेना है। तो हमारी आस्तीन की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। आस्तीन की लंबाई साढ़े उन्नीस इंच है, जो कि फुल साइज है ये आस्तीन का लंबाई। अब आस्तीन के कपड़े को ओपन करते हुए नीचे की साइड से हम ऐसे चौड़ाई नापेंगे तो साढ़े बाईस इंच है हमारी चौड़ाई। अब हम यहाँ से इसमें छोटे-छोटे ऐसे चुनट बना लेंगे। एकदम छोटे-छोटे वाले चुनट आपको बनाने हैं, बड़े-बड़े वाले चुनट नहीं बनाने हैं।
अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हमें आस्तीन के कपड़े में पोतली वाले डिजाइन को ज्वाइंट करना है। तो चूनट के ऊपर हम पोतली वाले डिजाइन को ऐसे फोल्ड करके लगाएंगे। ये देखिए, चूनट के ऊपर आपको पोतली वाले डिजाइन को फोल्ड करके ऐसे लगाना है। यहाँ पर हमें डिजाइन के ऊपर हल्का हल्का सिलाई चलाना है, डायरेक्ट सिलाई नहीं चलाना है। तो हमने हल्का सा यहाँ पे वीडियो को फास्ट कर दिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। पोतली वाले डिजाइन के ऊपर हमने सिलाई चला ली है। दोनों डिजाइन को हमने अच्छे से ऐसे ज्वाइंट कर लिया है। नीचे की साइड में हमारा ऐसे गोल शेप वाला डिजाइन आएगा। अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और जो आपका स्लीव्स का साइज है वो साइज नापने के बाद किनारे की साइड से ऐसे हम सिलाई चला लेंगे। जहाँ पे हमारा गोल शेप ख़त्म होता है डिजाइन में, वहाँ पे हमें सिलाई को स्टॉप कर देना है। तो ये देखिए, गोल शेप हमारा यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, तो यहाँ पे हम सिलाई को स्टॉप कर देंगे। अब हमें आस्तीन के कपड़े को सीधा करना है। ऐसे हम आस्तीन के कपड़े को अच्छे से सीधा कर लेंगे। फिर जहाँ तक हमारा गोल शेप वाला डिजाइन फोल्ड हो रहा है वहाँ तक हम ऐसे इसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे आपको फोल्ड कर लेना है अच्छे से। डिजाइन को ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम एक छोटा सा बटन लेंगे और एक चौकोर शेप में छोटा सा कपड़ा लेंगे। बटन को हमें कपड़े में ऐसे डालना है और धागे की मदद से हमें अच्छे से बटन को कपड़े में लॉक कर देना है। तो ये देखिए, ऐसे हम धागे की मदद से बटन को कपड़े में लॉक कर देंगे। अब पीछे की साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। ऐसी हमें दो और बटन बनाकर तैयार कर लेनी है और सुई धागा की मदद से हमें बटन को डिजाइन में यहाँ पर लगा देना है। तो फ्रेंड, हमारी डिजाइन बनके कंप्लीट हो चली है। आपको हमारी डिजाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिजाइन के साथ। Thanks for watching.